नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का ATULYA RAS के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। तो Second Grade अध्यापक भर्ती परीक्षा में आज हम कुछ और बची हुई राजस्थान की प्राचीन सभ्यताओं के विषय में बात करेंगे। पिछली क्लास में जो हमने देखा था कालीबंगा को अच्छे से डिस्कस कर लिया था, सारी बातें हमने इसकी देख ली थी। और आज इस वीडियो में सबसे पहले हम बात करने वाले हैं आहड़ सभ्यता के विषय में, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इस क्लास के अंदर हम बचे हुए जो आपके टॉपिक है उनको पूरा कर लेंगे, यानी ये जो प्राचीन सभ्यता वाला ये जो टॉपिक है ये यहाँ तक अपने सारा का सारा क्या कर लेंगे, पूरा कवर कर लेंगे। उसके बाद में अपनी जो नेक्स्ट क्लास स्टार्ट होगी वहाँ पर गुर्जर प्रतिहार से अपने बात करने वाले हैं। तो आइएगा देखें आहड़ सभ्यता की प्रमुख बातें। तो सबसे पहले जो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है वो ये होता है कि आहड़ सभ्यता कहाँ से मिली है दोस्तों। तो आहड़ सभ्यता आहड़ कस्बे से ही मिली है और स्थान कौन सा है, उदयपुर। तो आहड़ सभ्यता का अगर आपसे पूछा जाए संबंध किस जिले या किस स्थान से है तो आपका आंसर होना चाहिए उदयपुर से होगा। उदयपुर में कहाँ पर, आहड़ कस्बे से ये प्राप्त होता है दोस्तों। अगर हम बात करें दूसरे क्वेश्चन की तो यहाँ से दूसरा जो अच्छा क्वेश्चन बनता है वो यही है कि सभ्यता के उपनाम क्या थे दोस्तों। तो इस सभ्यता को और हम कहते हैं बनास संस्कृति या बनास सभ्यता, क्योंकि बनास नदी से संबंधित है। दूसरा हम इसे कहते हैं मृतकों के टीलों की सभ्यता, और किस नाम से जानते हैं दोस्तों, मृतकों के टीलों की सभ्यता। तो आपसे पूछा जाए कि आहड़ सभ्यता के उपनाम क्या है, या आपसे पूछा जाए बनास संस्कृति किसे कहते हैं हम, तो बनास संस्कृति हम आहड़ सभ्यता को ही कहते हैं दोस्तों। दूसरा अगर आपसे पूछा जाए मृतकों की टीलों की सभ्यता हम किसे कहते हैं, तो वो भी कौन सी होगी, वो भी आहड़ सभ्यता ही होगी दोस्तों। दोनों आंसर हमारे यही होंगे। इसके काल की अगर हम बात करें कब से कब तक था, तो 1900 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व तक का इसका समय माना जाता है। 1900 से 1200 ईसा पूर्व, ईसवी पूर्व का जो टाइम है वो इसका स्वीकार किया जाता है दोस्तों। आहड़ सभ्यता के प्राचीन नाम की अगर हम बात करें तो शिलालेखों में इसका नाम मिलता है ताम्र, ताम्र नगरी या फिर ताम्रवती। तो बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपसे बनता है कि ताम्रवती किस नगर का नाम था, या फिर हम कहें भी ताम्र नगरी जो है किस सभ्यता का नाम था, तो वो आहड़ सभ्यता का नाम था दोस्तों। 10वीं और 11वीं शताब्दी में इसे कहा गया था आघाटपुर या फिर आघाट दुर्ग कहा गया। तो अगर आपसे पूछा जाए आघाटपुर किसका नाम है, तो आघाटपुर कहें, ताम्रवती नगरी कहें, ताम्र नगरी कहें, आघाटपुर कहें, आघाट दुर्ग कहें, आहड़ कहें, आयड़ कहें, ये सारे के सारे एक ही सभ्यता के नाम हैं जिसे हम आहड़ सभ्यता के नाम से जानते हैं। स्थानीय नाम यानी वहाँ के स्थानीय लोग जो हैं इसे क्या कहते हैं, तो बड़ा ही अच्छा और बड़ा ही प्यारा प्रश्न बनता है कि स्थानीय लोग इसे किस नाम से जानते हैं। तो स्थानीय लोग जो हैं यानी वहाँ के रहने वाले लोकल लोग, स्थानीय नाम का मतलब क्या होता है, लोकल। तो लोकल लैंग्वेज में जो उसका नाम है वो धूलकोट के नाम से आता है।
अब आपसे पूछा जाए भी इसे ताम्र नगरी क्यों कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर ताम्र की कुल्हाड़ी, अस्त्र शस्त्र, ताम्र गलाने की फैक्ट्रियाँ हमें मिली है, इसलिए हम इसे ताम्र नगरी कहते हैं। अब आपसे पूछा जाए अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, वो ये है कि इसकी खोज किसने की थी। तो कई बार ऐसा मिलान करने वाला, जैसे ए बी सी डी चार दे करके एक दो तीन चार के रूप में ऐसे मिलान करने वाला दे देता है, इधर सभ्यता का नाम होता है, इधर खोज करता। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि आहड़ सभ्यता की खोज किसने की थी, यानी सबसे पहले पता किसने लगाया था, तो आपका आंसर होगा अक्षय कीर्ति व्यास 1953 के अंदर इन्होंने पता लगाया था। अगर आपसे पूछा जाए भी इसका उत्खनन कार्य किसने किया था, तो उत्खनन कार्य किया था आर सी अग्रवाल, यानी रतन चंद्र अग्रवाल, इसे हम शॉर्ट में आर सी अग्रवाल के नाम से भी लिखते हैं। उन्नीस सौ तिरपन के अंदर अक्षय कीर्ति व्यास ने इसकी खोज की और इसका जो उत्खनन यानी खोदने का कार्य और सभ्यता को बाहर निकालने का कार्य जो किया था वो रतन चंद्र अग्रवाल के नेतृत्व में होता है। अगर आपसे पूछा जाए भी इसका सर्वाधिक उत्खनन कब हुआ, किसके काल में हुआ, यानी सबसे ज़्यादा जो चीज़ें हैं वो कब निकाली गई, तो 1961 में पूना विश्वविद्यालय के प्रोफेसर थे एच डी सांकलिया। ये नाम आपने सुना होगा प्यारे दोस्तों, एच डी सांकलिया जो हैं इनके नेतृत्व में सबसे ज़्यादा खनन हुआ। तो तीन क्वेश्चन यहाँ से हमारे बड़े अच्छे बनते हैं। खोज किसने की? अक्षय कीर्ति व्यास ने। उत्खनन किसने किया? आर सी अग्रवाल ने। अगर आपसे पूछा जाए सबसे ज़्यादा उत्खनन किसने किया, तो एच डी सांकलिया के नेतृत्व में आता है। प्यारे दोस्तों, आयड़ नदी जो है, आयड़ नदी उदयपुर झील से होती हुई गुजरती है। तो आयड़ नदी जो है उदय सागर झील में गिरने के बाद में बेड़च नदी के नाम से जानी जाती है। ये हम पहले भी जब हमने नदियां पढ़ी थी तो हमने इस चीज़ को अच्छे से डिस्कस किया था दोस्तों। अब हम बात कर लेते हैं आहड़ सभ्यता की विशेषताएं। विशेषताओं में मतलब यहाँ से हमें क्या मिला है। तो दोस्तों एक तो ध्यान रखिएगा, कभी भी किसी भी सभ्यता से जो प्रश्न पूछा जाता है, एक तो आपसे पूछी जाती है नदी कौन सी थी, एक काल कौन सा था, एक इसकी खोज किसने की, एक इसका उत्खनन कार्य किसने किया, उसके बाद में विशेषता यानी जो चीज़ें वहाँ से मिली हैं उनसे संबंधित प्रश्न आपसे पूछा जाता है। तो देखिए कौन कौन सी चीज़ें यहाँ से मिली हैं। तो आहड़वासी जो चीज़ें मिली हैं उन्हीं आधार पर हम अनुमान लगाते हैं। तो आहड़वासी मुलायम काले पत्थर और धूप में सुखाई गई कच्ची ईंटों के मकान बनाते थे। ये हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है कि जो वहाँ पर मकान यानी भवन मिले हैं वो किसके बने होते थे। तो ये या तो काले पत्थर मुलायम पत्थर के मिलते हैं या फिर आपको धूप में सुखाई हुई कच्ची ईंटों के मकान मिलते हैं दोस्तों।
यहाँ पर हमें छह चूल्हों वाला एक मकान भी मिला है, यानी दो तीन चूल्हे भी मिले हैं एक एक मकान के अंदर, लेकिन सबसे बड़े की हम बात करें तो छह चूल्हों वाला एक मकान हमें मिला है। उसके आधार पर हम अनुमान लगा सकते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ कोई लिपि ऐसी नहीं है जिसे हम देख करके पढ़ करके कुछ बता सकें। ये छह चूल्हों का एक मकान मिला और उसके आधार पर हमने लगाया कि इसमें बहुत बड़े परिवार रहते होंगे, बहुत सारे लोग रहते होंगे, तभी तो छह चूल्हे एक साथ हैं, छह महिलाएं या बहुत बड़ा परिवार है जो मिल करके यहाँ पर भोजन बनाने का कार्य करता होगा, या फिर कोई सार्वजनिक भोजनालय होगा, कोई सार्वजनिक भोजन यहाँ पर होता होगा। कुछ इस प्रकार का अनुमान हम यहाँ से मिली चीज़ों के आधार पर लगाते हैं। एक चीज़ यहाँ से हमें मिले हैं लाल और काले रंग के मृद भांड। मृद भांड यानी मिट्टी के जो पात्र होते हैं, मृद भांड हम उन्हें कहते हैं। जैसे कि घड़े हो गए, कटोरियाँ हो गई, रकाबियाँ हो गई, प्याले हो गए, मटके हो गए, भंडार के कलश हो गए और ढक्कन हो गए दोस्तों। तो इस प्रकार की चीज़ें मृदभांड यानी काले और लाल रंग के मृदभांड हमें मिले हैं। ये पूछा जाए आपसे काले लाल रंग के मृदभांड, अब तो देखिएगा यहाँ तो ऑप्शन ही आपके पास में है ना, चार ही तो सभ्यताएं आपसे पूछी जा रही हैं, कालीबंगा, आहड़ सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता और बैराठ सभ्यता, ये चार ही तो आपको याद करनी है। तो यहाँ चारों में से ही ऑप्शन आना है Second Grade में, तो वैसे भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से अनाज रखने के हमें बड़े मृदभांड भी मिले हैं, यानी मिट्टी के बड़े बर्तन हमें प्राप्त होते हैं जिसमें अनाज रखा जा सकता हो। ऐसे जो मृदभांड मिले उन्हें स्थानीय भाषा में या सामान्य बोलचाल की भाषा में क्या कहते हैं, गोरे या कोठ कहते हैं। ये शब्द अच्छे से याद रखिएगा। गोरे या कोठ क्या है? गोरे या कोठ मिट्टी के या बने पात्र हैं, यानी मृद भांड है जो अनाज रखने के काम में आते थे, जो हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त होते हैं दोस्तों। यहाँ से हमें कुछ तस्तरियाँ यानी प्लेट, पूजा के काम आने वाली धूप धानियाँ जो ईरानियन शैली की है, यानी ईरानी शैली की धूपदानियाँ हमें प्राप्त होती हैं। तो ईरानी शैली की यहाँ कैसे पहुँची, तो इससे हम एक अनुमान लगा लेते हैं, हो ना हो आहड़वासियों का संबंध ईरान से कोई ना कोई था, वहाँ से या तो वो यहाँ आते होंगे या ये वहाँ पर जाते होंगे। तो इस प्रकार का कोई ना कोई संबंध जरूर था दोस्तों, ऐसा होने का अनुमान हमें यहाँ से मिलता है। ईरानियन शैली की जो धूपदानियाँ हमें यहाँ से प्राप्त होती हैं। यहाँ पर हमें <coughs> छह तांबे की मुद्राएं और तीन मोहरें प्राप्त होती हैं। इनमें से एक मुद्रा पर हमें त्रिशूल मिला है और दूसरी पर यूनानी देवता अपोलो खड़े दिखाई देते हैं। यहाँ से क्वेश्चन क्या बनता है वो देखिएगा दोस्तों कि यहाँ से कितनी तांबे की मुद्राएं मिली हमें, छह तांबे की मुद्राएं मिली हैं और मोहरें मिली हैं तीन। तो एक मुद्रा पर जो चित्र हमें मिला है त्रिशूल यानी हमारे यहाँ के देवता का हो गया, और एक यूनानी देवता अपोलो खड़ा दिखाई दे रहा है, तो हो ना हो यहाँ से भी कोई संबंध हो सकता है, ऐसा हम अनुमान लगा सकते हैं। यहाँ से हमें छपाई के ठप्पे मिले हैं, यानी कपड़े छापते होंगे, आटा पीसने की चक्की मिली है, चित्रित बर्तन मिले हैं, तांबे के उपकरण मिले हैं। तो इस आधार से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आटा पीसने की जब चक्की मिल गई तो ये कोई एक संपन्न सभ्यता रही होगी। ऐसा हम ऐसा मान लेते हैं कि पुरानी सभ्यता वहाँ कुछ भी नहीं होगा। हमारे घरों में जो चीज़ें हैं वो लगभग चीज़ें वहाँ पर हमें प्राप्त हो रही हैं दोस्तों, है ना। आटा पीसने की चक्की तो आजकल के घरों में नहीं मिलती, लेकिन उनके घरों में आटा पीसने की चक्की थी, हाथ से आटा पीसने वाली चक्कियाँ हुआ करती थी। चित्रित बर्तन हैं, तांबे के उपकरण हैं, और क्या चाहिए, एक घर में सारे सामान यहाँ पर हमें मिल रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर हमें टेरिकोटा, टेरिकोटा यानी मिट्टी, पकी हुई मिट्टी की जो एक वृषभ मूर्ति यहाँ से मिलती है, और इस वृषभ मूर्ति को क्या कहा गया है, बनासियन बुल कहा गया है, बनास संस्कृति का बुल। आप इसको याद रख सकते हैं अच्छे से। यहाँ टेरिकोटा से बनी हुई वृषभ मूर्ति, अगर आपसे पूछा जाए बनासियल बुल कहाँ मिला है, तो बनासियल बुल जो है वो हमें आहड़ सभ्यता से प्राप्त होता है। टेरिकोटा की बनी हुई वृषभ मूर्ति है जिसे हमने बनासियन बुल कहा है दोस्तों। अब हम बात करें वो कृषि कौन सी चीज़ों की करते थे, तो चावल की करते थे, और पशुपालन में कुत्ता पालते थे, हाथी है, मेंढा है, गेंडा है। पशुपालन में कुत्ते को पालते थे दोस्तों, और हाथी, मेंढा, गेंडा आदि इनसे ये परिचित थे, ऐसा हम कह सकते हैं दोस्तों। तो कृषि कार्य भी किया करते थे, खेती होती थी उस समय ना, हम देख पा रहे हैं चावल के अवशेष हमें वहाँ से प्राप्त होते हैं। आहड़ के लोग मृतकों को कपड़े और आभूषणों के साथ गाड़ देते थे, यानी जब कोई व्यक्ति मरता था उसको दफनाते थे, गाड़ते थे, तो उसके साथ में उसके कपड़े आभूषण गाड़ देते थे। ऐसा मानते थे कि ये जब भी जहाँ भी जाएगा तो इसके इसी के हैं, तो हो सकता है कहीं पहनता होगा, ऐसे अनुमान हम यहाँ से लगा सकते हैं। केवल ये कह सकते हैं पुनर्जन्म में उनका कोई विश्वास होगा। यहाँ से हमें मिट्टी के बने मन के प्राप्त होते हैं। यहाँ के आभूषण कैसे हैं, यानी आभूषण का मतलब आप गले में हार वगैरह, चूड़ियाँ, जो भी कुछ भी आप डाल सकते हैं। आभूषण जो होते हैं मिट्टी के बने मन के होते हैं, जैसे मोतियों की माला होती है ना, वैसे मिट्टी के बने हुए मन के होते थे, जिनकी वो कलर करके वहाँ पर जो है मालाएँ वगैरह बनाया करते थे। यहाँ से हमें तांबा गलाने की भट्टियाँ भी मिली हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। तांबा गलाने की भट्टी हमें कहाँ से मिली है? आहड़ से बिना हत्ते के छोटे जलपात्र मिले, जैसे लोटा होता है ना, ऐसे पात्र मिले हैं। ऐसे पात्र सिंधु सभ्यता में भी नहीं मिले हैं, यानी वो कौन सी चीज़ है जो सिंधु सभ्यता में और कहीं देखने को नहीं मिली, तो बिना हत्ते के छोटे जलपात्र जो हैं वो हमें यहाँ से देखने को मिलते हैं दोस्तों। ऐसे जलपात्र, ये जो जलपात्र है ना, ये ईरान और बलूचिस्तान की सभ्यताओं में पाए गए हैं। तो अभी हमने देखा था ना, ईरानियन धूपदानी मिली है यहाँ पर, इसी आधार पर, और यहाँ पर ये छोटे जलपात्र भी मिले जैसे ईरान और बलूचिस्तान में मिलते, तो, तो इस आधार पर हम अनुमान लगा सकते हैं कि आहड़ का संबंध कहीं ना कहीं ईरान से भी हुआ करता था दोस्तों। आहड़ की संस्कृति का सामाजिक परिवेश कैसा था? ग्रामीण था, ये याद रखिएगा। ये ग्रामीण सभ्यता की तरह परिवेश ग्रामीण था। इनके मकान ईंटों और बांस की चटाइयों से बने होते थे, मिट्टी का लेप करके ये मकान बनाए जाते थे। आहड़ सभ्यता खाद्यान्न फसल के रूप में हमें ज्वार और चावल के अवशेष मिले हैं। खाद्यान्न फसल कौन सी है? अभी हमने देखा ना चावल की खेती होती थी, चावल और ज्वार के अवशेष हमें प्राप्त होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए आहड़ सभ्यता का समृद्ध काल जिस काल में वो रही, तो 1900 से 1200 ईस्वी पूर्व है, यानी यही इसका अपने काल भी मानते हैं, यानी जब यहाँ पर ये फली फूली उसके बाद में इसका अंत हो गया, जिसके बहुत से कारण माने जाते हैं, वो पूछा नहीं जाता है, इसलिए हम उसकी बात भी नहीं करते हैं। हम बात करेंगे नेक्स्ट सभ्यता की, गणेश्वर की, जो कहाँ है, ये सीकर में है। पहली बात याद रखिएगा, खंडेला की पहाड़ियों में कांतली नदी के किनारे हमें प्राप्त होती है। अगर आपसे पूछा जाए गणेश्वर सभ्यता हमें कहाँ मिली है, सीकर में खंडेला की पहाड़ियों में कांतली नदी के मुहाने पर ये हमें प्राप्त होती है। अगर आपसे पूछा जाए इसकी सबसे पहले खोज किसने की है, तो इसकी खोज की है आर सी अग्रवाल ने, रतन चंद्र अग्रवाल ने 1972 में इसकी खोज की थी। इसका उत्खनन कार्य जो हुआ 1977 में आर सी अग्रवाल और श्री विजय कुमार ने किया था। दो क्वेश्चन यहाँ पर बन गए। यहाँ देखिए खोजकर्ता भी यही है और उत्खननकर्ता भी आर सी अग्रवाल ही है दोस्तों, दोनों ही है। ये ताम्रयुगीन संस्कृति है, याद रखिएगा कौन सी संस्कृति है, ताम्रयुगीन संस्कृति है, और इसमें सबसे प्राचीन संस्कृति ये स्वीकार की जाती है दोस्तों। इसके उपनाम की अगर हम बात करें तो ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी, पूर्व हड़प्पा कालीन या ताम्रयुगीन सभ्यता के नाम से हम इसे जानते हैं, ये इसके उपनाम है दोस्तों। संपूर्ण सिंधु घाटी क्षेत्र में तांबे की आपूर्ति करता था ये, और इसी कारण इसे पुरातत्व का पुष्कर कहा गया है। संपूर्ण सिंधु घाटी क्षेत्र में तांबे की आपूर्ति करने के कारण ही इसे पुरातत्व का पुष्कर कहा जाता है, याद रखिएगा इस बात को। भवनों का जो निर्माण है पत्थर से, ईंटों का प्रयोग नहीं मिलता। यहाँ ध्यान दीजिएगा, भवनों का निर्माण किससे हुआ है, पत्थर से, यानी यहाँ मकान किससे बने हुए मिले हैं, पत्थर से। ईंट के मकान मिलते हैं क्या, तो नहीं मिलते हैं। यहाँ पर ईंटों का प्रयोग हमें देखने को नहीं मिलता, यानी गणेश्वर सभ्यता में मकान पत्थर के बने हुए हैं, ईंटों के मकान हमें यहाँ देखने को नहीं मिलते हैं। और ये एकमात्र ऐसा स्थान है जहाँ पर पत्थर के बांध मिले हैं। अगर आपसे पूछा जाए एकमात्र स्थान जहाँ से हमें पत्थर के बांध मिले तो वो कौन सा है, वो गणेश्वर सभ्यता है। यहाँ से भी हमें मृद पात्र, मृद भांड मिले हैं, जिसे कथी मृद भांड या मृद पात्र कह सकते हैं। कुछ भी नाम आए आंसर आपका एक ही होगा। यहाँ से हमें ताम्र आयुध, तांबे के उपकरण, ताम्र आभूषण बहुत अच्छी मात्रा में, यानी काफ़ी मात्रा में हमें ताम्र आयुध मिलते हैं, इसीलिए ताम्र सभ्यता हम इसे कहते हैं ना। यहाँ से हमें तांबे का बाण और मछली पकड़ने का कांटा मिला। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। एक तो तांबे का है ना, तांबे का सामान मिला, मछली पकड़ने का कांटा मिला, यानी मछली पकड़ने का कोई व्यवसाय उनका हुआ होता होगा, उनका प्रमुख खाद्यान्न रहा हो, खाद्यान्न नहीं सॉरी खाद्य सामग्री रही होगी। इसमें इतना ही है, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो गणेश्वर सभ्यता की सारी बातें मैंने आपको बता दी, जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों वो सारी हमने अच्छे से डिस्कस कर ली है। इतना कम से कम आपको याद करना है, बाकी कुछ नई चीज़ें होंगी तो हम क्वेश्चन के माध्यम से उसको करने की कोशिश करेंगे। अगली और अंतिम सभ्यता हमारी इसमें आती है बैराठ सभ्यता। बैराठ को अपने प्राचीन सभ्यता की बजाय आर्य सभ्यता के रूप में ज़्यादा देखते हैं। सम्राट अशोक के शिलालेख यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो जयपुर के शाहपुरा उपखंड में स्थित विराट नगर की, विराट नगर की जो बीजक पहाड़ी है और गणेश और भीम की डूंगरी की जो पहाड़ी है वहाँ पर हमें बाणगंगा नदी क्षेत्र में मिलते हैं। तो बैराठ जो सभ्यता है किस नदी के किनारे है? बाणगंगा नदी के किनारे है। नंबर एक चीज़ हमें याद रखनी है। कौन सी पहाड़ी? बीजक, गणेश और भीम की डूंगरी इसमें इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसकी सर्वप्रथम खोज दयाराम साहनी ने की थी 1936 में दयाराम साहनी ने की। इसका सर्वेक्षण और उत्खनन कार्य कैलाश दीक्षित और नील रत्न बनर्जी के द्वारा किया गया था। नील रत्न बनर्जी और कैलाश दीक्षित के द्वारा इसका सर्वेक्षण और उत्खनन किया गया। अब देखिएगा अठारह में कैप्टन रॉबर्ट यहाँ घूमने आता है तो बीजक की डूंगरी में उसे ब्राह्मी लिपि में सम्राट अशोक का शिलालेख मिलता है, जिसे भाब्रू शिलालेख कहा गया। अब देखिए यहाँ से कौन कौन से प्रश्न बनते हैं, एक बार मैं आपको फिर से समझा देता हूँ, याद रखिएगा। कहाँ है? बाणगंगा नदी के किनारे है, एक बात याद रखनी है। खोज किसने की? दयाराम साहनी ने। दूसरी बात, सर्वेक्षण किसने किया, उत्खनन किसने किया? कैलाश दीक्षित और नील रत्न बनर्जी, ये तीसरा क्वेश्चन बनता है। फिर हम कहें भाब्रू शिलालेख कहाँ मिला है? बैराठ में मिला है, जिसे अशोक का शिलालेख है, भाब्रू शिलालेख कहते हैं। किसको मिला? कैप्टन रॉबर्ट को मिला। कब मिला? अठारह में मिला था। स्थानीय निवासी जो हैं इस लेखक को, कैप्टन रॉबर्ट को बीजक कहते थे और इसीलिए इस डूंगरी का नाम भी क्या हो गया? बीजक की डूंगरी हो गया। तो बैराठ सभ्यता जो है बीजक की डूंगरी पे हमें प्राप्त होती है। यहाँ जो एक पहिया है उस पर ब्रुस्टोफेदन शैली में खुदा हुआ ये शिलालेख हमें भाब्रू का शिलालेख प्राप्त होता है। इस शिलालेख, भाब्रू के शिलालेख, अशोक के शिलालेख, यानी जो हमें आ, हमें मिला, कैप्टन रॉबर्ट ने उसको ढूंढा और जो बैराठ सभ्यता में हमें शिलालेख मिला है अशोक का, उससे हमें पता चलता है कि उसकी बौद्ध धर्म में आस्था थी। यहाँ जो शिलालेख है उसके नीचे बुद्ध, धम्म और संघ ये तीनों शब्द लिखे हुए हैं। कौन कौन से तीनों शब्द लिखे हुए हैं? तो ऐसा प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। आर पी एस सी में याद करिएगा, जहां पर भी तीन चीजें आ गई ना, वहां पर चौथी डालना आसान होता है, इसलिए प्रश्न बन जाता है, बड़ा अच्छा प्रश्न यहाँ से बनता है। इसी शिलालेख में सम्राट अशोक को मगध का राजा भी कहा गया है। तो आपसे पूछा जाए भाब्रू शिलालेख में, अशोक के शिलालेख में इसे अशोक को क्या कहा गया है? तो मगध का राजा के नाम से संबोधित किया गया है। यहाँ से हमें अशोक के द्वारा गोहत्या पर प्रतिबंध लगाने का भी पता चलता है। 1840 में इस शिलालेख को चट्टान से काट लिया गया और कोलकाता संग्रहालय में ले जाया गया। वर्तमान में ये शिलालेख रॉयल एशियाटिक सोसाइटी बंगाल के कोलकाता संग्रहालय में आप देखने जाएंगे तो वहाँ पर बैराठ में मत जाना, वहाँ नहीं मिलेगा। यहाँ से काट करके वहाँ पर ले गए हैं। कहीं आप बैराठ जाओ और कहें जी हमें तो सर ने बताया था वहाँ तो मिला नहीं, नहीं मिलेगा। देखने के लिए आपको वहाँ जाना पड़ेगा। अठारह सौ इकहत्तर बहत्तर के अंदर कार्लाइल यहाँ पर आते हैं तो उन्हें भीम की डूंगरी में एक और अशोक का शिलालेख मिलता है। ये दूसरा शिलालेख है, अठारह सौ इकहत्तर में उसको मिला था।
अठारह सौ उन्नीस सौ निन्यानवे, सॉरी, उन्नीस सौ निन्यानवे में बीजक की पहाड़ी से बौद्ध विहार स्तूप, बुद्ध की मथुरा शैली की प्रतिमा भी हमें प्राप्त हुई है दोस्तों। भारत में सर्वप्रथम अगर मंदिर के अवशेष कहीं से मिले हैं तो यहीं से प्राप्त होते हैं। ये चीज़ हमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा पूछा जा सकता है कि भारत में सबसे पहले मंदिर के अवशेष कहाँ से प्राप्त होते हैं, तो यहीं से प्राप्त होते हैं दोस्तों। यहाँ से हमें अशोक के आहत सिक्के, जिन्हें पंचमार्क सिक्के कहते हैं, हूण, मिहिरकुल, तोरमाण, यूनानी शासक मिनांडर की मुद्राएं मिली होती हैं, जिसके आधार पर हम मानते हैं कि उनसे भी इसका संबंध रहा है दोस्तों। यहाँ से हमें पाषाणकालीन हथियारों का भी एक कारखाना प्राप्त होता है। यहाँ पर एक खड्डा बना हुआ है, भीम की डूंगरी में जाएंगे तो एक खड्डा मिलेगा और ये मानते हैं कि ये भीम का जो है घुटना से बना हुआ ये खड्डा है, जिसे भीमताल के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। अब एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, बहुत सारे शैल चित्र यानी शिलाओं पे बने हुए चित्र हमें यहाँ से बैराठ से मिले हैं, इसीलिए प्राचीन युग की चित्रशाला के नाम से भी हम इसे जानते हैं दोस्तों। अब एक इम्पोर्टेंट बात जो दयाराम साहनी और हवेनसांग कहते हैं, हूण शासक मिहिरकुल यहाँ पे आया था तो बैराठ में स्थित बौद्ध स्तूप, बौद्ध विहारों को इसने ध्वस्त कर दिया और नौ कोटि बौद्ध उपासकों का वध करने का कार्य किया था। बहुत सारे बौद्ध उपासक थे जिनकी हत्या इसके द्वारा कर दी गई थी दोस्तों। तो बैराठ से संबंधित इतनी ही जानकारी है जो आपको याद रखना है और इसी के साथ ये जो हमारा टॉपिक है वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाता है। टेस्ट सीरीज के लिए आप हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन ATULYA RAS को डाउनलोड कर सकते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। साथ ही आपको क्लासेज का टाइम वगैरह, कभी छुट्टी हो तो वो भी सारी सूचनाएँ वहाँ पर आपको दी जाती है दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है क्लासेज आपको अच्छी लग रही है, आप काफ़ी कुछ सीख रहे हैं। सच में सीखें तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक यूं ही बने रहे हमारे साथ। Thank you very much.